हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The e nub पे स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI-02 Lesson 10 राष्ट्रवाद पढ़ने वाले हैं। दोस्तों, ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है। लास्ट ईयर इसमें से क्वेश्चन भी Exam में पुटअप किया गया था और आज की इस वीडियो के अंदर में हम टोटल 5 टॉपिक्स को कवर करेंगे इस चैप्टर के, और इस 5 टॉपिक से आपका ये चैप्टर भी क्लियर हो जाएगा, जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बनते हैं वो भी क्लियर हो जाएगा। चलिए हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमारा टॉपिक रहेगा दोस्तों कि राष्ट्र होता क्या है, राष्ट्र का परिभाषा क्या है। सेकंड टॉपिक के अंदर में हम बात करेंगे राष्ट्रवाद क्या है। थर्ड टॉपिक हमारा रहेगा दोस्तों दक्षिण एशिया में राष्ट्रवाद। दक्षिण एशिया के राष्ट्रवाद के अंदर में हम बात करेंगे कि भारत का राष्ट्रवाद किस प्रकार का है, पाकिस्तान का राष्ट्रवाद किस प्रकार का है, ठीक है, श्रीलंका का राष्ट्रवाद किस प्रकार का है और बांग्लादेश का राष्ट्रवाद में क्या है, किस तरह से है, ये सारी चीज़ें हम यहाँ पे देखेंगे दक्षिण एशिया के राष्ट्रवाद के अंदर में। फोर्थ जो हमारा टॉपिक रहेगा दोस्तों, फोर और फिफ्थ, ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है। रा-, जो राष्ट्रवाद है उसका वर्गीकरण किया गया अलग-अलग विचारकों के द्वारा, ठीक है। जो विचारक कौन होते हैं? जो इतिहासकार, जो इतिहास की रचना करते हैं, जिनका मतलब आइडियोलॉजिकली बहुत बड़े होते हैं वो, ठीक है, तो उनके द्वारा इसका वर्गीकरण किया गया विचारकों के द्वारा। तो ग्लेनर का वर्गीकरण और एंथनी स्मिथ का वर्गीकरण क्या है राष्ट्र को लेकर, ये हम पढ़ेंगे। ये हमारा पांचवा टॉपिक रहेगा, चौथा और पांचवा टॉपिक। लास्ट ईयर ग्लेनर का राष्ट्रवाद आया हुआ था आपके Exam के अंदर में, ठीक है। चलिए हम स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। वीडियो स्टार्ट करने से पहले दोस्तों आप सभी स्टूडेंट से रिक्वेस्ट ये रहेगा कि जो भी टॉपिक हम पढ़ रहे हैं सारा लेक्चर बेस होने वाला है। अगर किसी को कुछ समझ में ना आए तो वो कमेंट करके पूछ सकता है, डिस्क्रिप्शन में जा सकता है, वहाँ पे सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के लिंक दिए हुए हैं, वहाँ से भी डायरेक्टली पूछ सकता है। और अपनी बुक नोटबुक लेकर बैठे, लेक्चर बेस्ड वीडियो होगा तो समझने की कोशिश करें, मैं भी कोशिश करूँ अपनी तरफ से आपको अच्छे से समझाने की। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा वीडियो। सबसे पहला हमारा टॉपिक आता है राष्ट्र है क्या। अब सभी लोगों के अनुसार अलग-अलग डेफिनेशन है कि भैया मेरे हिसाब से राष्ट्र ये है, आपके अनुसार से क्या डेफिनेशन है, आप क्या जानते हो राष्ट्र आपके अकॉर्डिंग क्या है, वो मुझे कमेंट करके बताइएगा, ठीक है। यहाँ पे नॉर्मल एक आम बोलचाल की भाषा में अगर मैं राष्ट्र का डेफिनेशन दूं तो कहा जाता है कि आबादी, ठीक है, आबादी या मानव समुदाय को राष्ट्र के नाम से संबोधित करते हैं। आबादी क्या होता है? जो लोग हैं, ठीक है, जो मानव समुदाय है, जहाँ पे जनता है, उसको हम राष्ट्र के नाम से संबोधित करते हैं। सिंपल सा एक डेफिनेशन है। पर आपके जो बुक के अंदर में डेफिनेशन दिया गया है उसके अंदर में कहता है कि किसी भी भूखंड पर, ठीक है, किसी भी भूखंड पर जो मानव जाति बसी हुई है, ठीक है, समुदाय बसा हुआ है, सभ्यता बसा हुआ है, ठीक है, उनकी जो संस्कृति है, भाषा है, आचार व्यवहार है, वो राष्ट्र का निर्माण करती है, ठीक है। मतलब राष्ट्र के निर्माण के लिए यहाँ पे बुक के अंदर में क्या बताया गया, क्या चीज़ें जरूरी होनी चाहिए। एक तो ज़मीन का टुकड़ा, भूखंड, ठीक है। दूसरा कहता है कि उस पर बसा हुआ समुदाय, मानव जाति समुदाय, ठीक है, उनकी सभ्यता, एक कल्चर होना चाहिए, एक संस्कृति होना चाहिए, ठीक है, भाषा होना चाहिए, लैंग्वेज होना चाहिए, आचार व्यवहार, उनका बिहेवियर किस तरह का है, ठीक है, आचरण किस प्रकार का है, ये सब कुछ मिलाकर एक राष्ट्र का निर्माण करती है, ठीक है। समझ में आता है, सिंपल सा।
यहाँ पे एक विचारक आते हैं, फ्रांसीसी विद्वान हैं, ठीक है, जिनको हम आर्नेस्ट रेनान कहते हैं। रेनान रेनान ने भी आकर यहाँ पे राष्ट्रवाद के ऊपर टिप्पणी करी। रेनान कहते हैं कि मनुष्य जब अपनी इच्छा से पृथ्वी के किसी विशेष भूभाग पर बस जाता है तो हम उसे राष्ट्र का निर्माण होते हुए देखते हैं। ठीक है, मान लो कोई व्यक्ति किसी पृथ्वी के किसी भाग पर गया, वहाँ पे जाके बस गया, वहाँ पे रहने लगा, खाने पीने लगा, वहाँ पे जनसंख्या बढ़ी, सब कुछ हुआ, तो वो जो है पूरा एरिया वो राष्ट्र के नाम से जाना जाता है। और एक पूरी प्रक्रिया जो इच्छा शक्ति से मनुष्य जाकर बसा वो राष्ट्र निर्माण करती है। ठीक है, समझ में आता है। रेनान क्या कहते हैं कि मनुष्य अपनी इच्छा शक्ति से, ठीक है, इच्छा से पृथ्वी के किसी भी विशेष स्थान पर जाकर अगर वो बसता है तो उसे हम राष्ट्र निर्माण होते हुए देखते हैं, ये रेनान ने कहा। तो यहाँ पे उन्होंने इच्छा के ऊपर में जोर दिया, इच्छा शक्ति के ऊपर में, कि मनुष्य अपनी इच्छा शक्ति से राष्ट्र का निर्माण करता है। ठीक है, आगे मैं बात करूँ तो कई सारे विचारकों ने इसका खंडन भी किया। ठीक है, जिसमें वो कहते हैं कि राष्ट्र अपनी प्राकृतिक सीमाओं के आधार पर गठित होता है। कई सारे विचारक आए, वो बोले कि भैया रेनान आपने तो गलत बताया है, जो राष्ट्र होता है कैसे बनता है, तो प्राकृतिक सीमाओं के आधार पर बनता है। उसका कोई ये नहीं है कि कोई मनुष्य गया बसा उसके हिसाब से, वो कहता है राज्य की कोई सीमा नहीं होती, वो प्राकृतिक सीमा होती है जो ऑटोमेटिक बनी रहती है, उसी के आधार पर राज्य का गठन होता है, राष्ट्र का गठन होता है। ठीक है, समझ में आता है। तो यहाँ पे ये कहा गया। आगे रेनान कहते हैं कि उन्होंने राष्ट्र निर्माण के लिए मानव इच्छा शक्ति को इंपॉर्टेंट बताया, आवश्यक बताया कि अगर आप राष्ट्र का निर्माण चाहते हो, ठीक है, अगर राष्ट्र का निर्माण चाहते हो तो उसके लिए क्या जरूरी है, मानव इच्छा शक्ति जरूरी है, ये उन्होंने बोला। ठीक है, मानव इच्छा शक्ति के बारे में, ठीक है, ये इंपॉर्टेंस उन्होंने बताया। राष्ट्र का निर्माण मानव की इच्छा शक्ति या चेतना के बिना नहीं हो सकता, ये रेनान ने कहा। ठीक है, राष्ट्र के निर्माण के लिए मानव इच्छा शक्ति के साथ साथ चेतना की जरूरत है, ये उन्होंने बोला। ठीक है, समझ में आता है यहाँ तक। आगे मैं बात करूँ दोस्तों तो आगे यहाँ पे रेनान कहते हैं कि राष्ट्र के जन्म, जो जन्म हुआ उसका उद्भव हुआ, ठीक है, उसमें यूरोपीय घटना का बहुत इंपॉर्टेंट रोल माना जाता है। अब यूरोपीय घटना कौन कौन सी थी? यूरोपीय घटना के अंदर में आता है यूएस वो, ठीक है, जो घरेलू क्रांति हुई अमेरिका के अंदर में, ठीक है, अमेरिकन क्रांति, ठीक है, फ्रांसीसी क्रांति हुई, ठीक है, यूके ब्रिटेन के अंदर में जो क्रांति हुई, वो सब लोगों को बहुत ज़्यादा मोटिवेट किया। एक जगह से दूसरी जगह लोग स्थानांतरण हुए, ठीक है, वहाँ पे परिवर्तन हुआ, चीज़ों के अंदर में परिवर्तन हुआ, ठीक है, क्रांति आई, तो उस चीज़ों ने यहाँ पे राष्ट्र का निर्माण के लिए लोगों को प्रेरित किया, ठीक है। तो यहाँ पे ये माना जाता है कि यूरोपीय घटनाओं ने राष्ट्र का निर्माण में बहुत बड़ा योगदान दिया, ठीक है। जन्म के जनक के तौर पर हम यूरोपीय घटनाओं को यहाँ पे कवर करते हैं, रेनान ने ये बोला।
यहाँ पे एक चीज़ और बोला जाता है कि सांस्कृतिक रूप से समरूपता समाज से ही राष्ट्र का निर्माण होता है। यहाँ पे अब रेनान एक चीज़ और बोलते हैं कि अगर आप राष्ट्र का निर्माण करना चाहते हो तो आपको सांस्कृतिक रूप से समानता, समरूपता चाहिए होगा, ठीक है। अगर मान लो मैं हिंदू हूँ, मेरा कल्चर अलग है, एक मोमडन है, एक मुसलमान है, उसका कल्चर अलग है, तो क्या हम दोनों मिलकर राष्ट्र का निर्माण करते हैं? भारत में तो है, ठीक है, भारत में तो बना हुआ है, हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई सब रहते, एक साथ रहते, राष्ट्र का निर्माण कर रहे हैं। पर अगर आप यही थ्योरी लेकर उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले जाओ, ठीक है, जहाँ पर क्या हुआ कि भारत का विभाजन किया गया, ठीक है, इसी आधार पर कि भैया ये इनका कल्चर अलग है, इनका कल्चर अलग है, इनका धर्म अलग है, इनका धर्म अलग है, दोनों एक साथ रह ही नहीं सकते, ठीक है, तो हमें क्या करो, अलग कर दो, मुस्लिमों ने ये बोला, ठीक है, तो उनके आधार पर अलग करके आ, पाकिस्तान और पूर्वी पाकिस्तान का गठन किया गया था, ठीक है। ये वाला टॉपिक जो है अभी हम दक्षिण एशिया का जो राष्ट्रवाद है वहाँ पे कवर करेंगे पूरा। बस आपको थोड़ा सा मैं यहाँ पे बता रहा हूँ कि समरूपता की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है अगर राष्ट्र का निर्माण करना चाहते हैं तब, क्योंकि सांस्कृतिक समरूपता, जब हमारी कल्चर सेम रहेगा ना तब हम एडजस्ट करके रह पाएंगे। अगर कल्चर डिफरेंस है तो वो जो चीज़ करेगा हमें पसंद नहीं है। अब देखो नॉर्मल सा यहाँ पे किसी को बुरा मानने वाली बात नहीं है, और मैं आपको सिर्फ एक एग्जाम्पल देता हूँ। जैसे हमारे कल्चर में क्या है कि हिंदू कल्चर में क्या होता है कि गाय की पूजा की जाती है, ठीक है, काऊ की हम पूजा करते हैं, ठीक है, पर मोमडन कल्चर में क्या है, इस्लामिक कल्चर में क्या है कि गाय को वो पूजा नहीं करते, उसको एक मांस के तौर पर यूज़ करते हैं, ठीक है। तो ये हमें पसंद नहीं है पर उन्हें पसंद है। दूसरी चीज़ क्या होता है कि मान लो हिंदुओं में बहुत जगह पे सुअर पिग को खाया जाता है, ठीक है, वो उसका यूज़ किया जाता है, पर मोमडन्स में इनका नाम भी लेना हराम होता है। तो ये चीज़ें होती है जो हमारे कल्चर को डिफरेंस बनाती है, हम उसको पूजा कर रहे हैं वो खा रहे हैं, ठीक है। तो ये चीज़ें हैं, ये तो छोटी सी मैं बता रहा हूँ, बहुत सारी डिफरेंस है, तो वहाँ पर हम ये डिस्कस कर सकते हैं, ठीक है, समझ में आता है। तो ये चीज़ें यहाँ पे कहा जाता है रेनान के द्वारा कि अगर सांस्कृतिक समरूपता है तभी हम राष्ट्र का निर्माण कर पाते हैं, अदरवाइज नहीं कर पाते। यहाँ पे एक और विचारक आते हैं स्टालिन, ठीक है, स्टालिन उन्नीस सौ दस के अंदर में आते हैं और उन्नीस सौ दस के अंदर में वो कहते हैं कि रेनान की जो परिभाषा है उसके अंदर में परिवर्तन की जरूरत है, वो यहाँ पर संकेत देते हैं। तो स्टालिन क्या करते हैं, रेनान की परिभाषा के अंदर में परिवर्तन का संकेत देने के साथ साथ उसमें परिवर्तन के ऊपर में जोर देते हैं, जिसमें वो कहते हैं कि राष्ट्र मनुष्य का वह समूह है जो संयुक्त रूप से किसी भूभाग पर निवास करता हो और लोगों के आर्थिक, मानसिक तथा भाषा की दृष्टि से समान हो, ठीक है। यहाँ पे स्टालिन ये बोल के जाते हैं कि भैया राष्ट्र निर्माण के लिए समझ में आ गया कि आपने बोल दिया इच्छा शक्ति की जरूरत है, ठीक है, चेतना की जरूरत है, सांस्कृतिक समरूपता की जरूरत है, सब समझ गया। पर यहाँ पे स्टालिन बोल के जाते हैं कि भैया राष्ट्र क्या है, तो एक तो है किसी भूभाग पर निवास कर, करना चाहिए, लोगों का इच्छा शक्ति से नहीं होता ना, अब वो स्पेस में थोड़ा ना राष्ट्र निर्माण करेगा, तो स्पेस में ना करे, इसके लिए वो क्या कहते हैं कि भैया किसी जमीन के टुकड़े पर मनुष्य क्या करना चाहिए, रहना चाहिए, निवास करना चाहिए। रहने के साथ साथ वो कहते हैं कि लोगों का आर्थिक रूप से भी समरूपता हो, ठीक है, मतलब आर्थिक रूप में भी कल हो ना कि ये लेन देन कर रहे हैं आपस में, ऐसा थोड़ा ना कि वो उधर रह रहा है मैं इधर रह रहा हूँ, लेना देना नहीं है, वो पाकिस्तान में मैं नेपाल में, मेरा क्या लेना देना, तो वो चीज़ें नहीं।
ठीक है, तो वो कहते हैं कि आर्थिक रूप से समरूपता हो, मानसिक तथा भाषा की दृष्टि से सेम हो, तब हम उसके आधार पर हम देखते हैं, जब ये सारा कुछ सेम होगा तब हम देखते हैं कि राष्ट्र का निर्माण होता है। ये स्टालिन ने कहा 1910 में। ठीक है, समझ में आता है। यहाँ पे रेनान और स्टालिन की अगर मैं बात करूँ तो रेनान की पर जो डेफिनेशन थी, रेनान के परिभाषाओं के अंदर में इच्छा के ऊपर में बहुत ज़्यादा जोर दिया गया। इच्छा शक्ति के ऊपर में, इच्छा तत्व के ऊपर में रेनान ने जोर दिया राष्ट्र के निर्माण के लिए। पर वहीं पर स्टालिन की जो बातें थी उसके अंदर में सांस्कृतिक, ठीक है, सांस्कृतिक तत्व के ऊपर में जो तत्व सांस्कृतिक तत्व है और राष्ट्र निर्माण के लिए उसके ऊपर में बहुत ज़्यादा जोर दिया कि सांस्कृतिक एक होनी चाहिए, ठीक है, आर्थिक सांस्कृतिक एक होनी चाहिए, इसके ऊपर में रेनान ने जो स्टालिन ने जोर दिया। ठीक है, समझ में आता है। रेनान ने बोला कि इच्छा शक्ति इंपॉर्टेंट है और स्टालिन ने बोला कि सांस्कृतिक शक्ति, जो सांस्कृतिक तत्व है, जो सिमिलर होना चाहिए, समरूपता होनी चाहिए, वो इंपॉर्टेंट है। तो इस तरीके से दोनों यहाँ पर राष्ट्र की परिभाषा देते हैं। समझ में आया होगा I hope so. राष्ट्र का परिभाषा कुछ ज़्यादा टफ था नहीं, बस आपको सुनना है, समझना है। एक बार अगर आप समझ लोगे तो फिर आप क्या कर सकते हो, बुक में जाकर स्टडी करोगे तो सेम चीज़ें आपको मिलेंगी वहाँ पर भी, तो आपका वो सारा कवर हो जाएगा। देखो नॉर्मल किसी भी चैप्टर को क्लियर करने का थ्योरी क्या होता है मेरे पास, मैं किस तरह से करता हूँ। तो अगर मान लो सपोज करो मैं एक MA History का स्टूडेंट हूँ ऑल्सो, ठीक है, तो मैं क्या करता हूँ, कोई चैप्टर मुझे करना है, ठीक है, तो मैं उस चैप्टर का सबसे पहले तो देख लेता हूँ क्या क्वेश्चंस बन रहे हैं। ठीक है, सबसे पहले क्वेश्चन के थ्रू जाओ, क्वेश्चन को समझ में, हाँ ये क्वेश्चन चार क्वेश्चन बन रहे हैं, ठीक है, उसके हिसाब से बुक देख लो कि हाँ ये क्वेश्चन कहाँ कहाँ से पुटअप किए गए हैं, मतलब कहाँ से इसके आंसर हम खोज सकते हैं, ये देख लो बुक के अंदर में। ठीक है, हमने क्वेश्चंस के आंसर भी फाइंड आउट कर लिए। दो चीज़ हो गया, अगर मेरे पास कोई सपोर्टिंग मटेरियल है तो मैं उसके थ्रू उसको पढ़ा, क्लियर किया। अगर वो भी नहीं है तो वीडियो है कोई देख रहा हूँ, जैसे मान लो The e nub की हम वीडियो देख रहे हैं तो उसकी वीडियो हमने देखा, वीडियो देखने के बाद एक ऑलमोस्ट 97% हमारा जो होता है क्लियर हो जाता है कि ये इस वीडियो के अंदर में हमें ये बताया गया है और इस चैप्टर के अंदर में ये है। ठीक है, रफली थोड़ा सा क्लियर हो जाता है कि हाँ ये ये चीज़ें हमें पढ़ना है। ठीक है, ऑलमोस्ट हद पूरे हद तक क्लियर हो जाता है। पर अब बचता है नोट्स वोट्स बनाने का, तो कई सारे बच्चे होते हैं वीडियो की हेल्प से डायरेक्ट नोट्स बना लेते हैं। बट मैं यूज़ क्या करता हूँ कि पहले मैंने वीडियो को दो तीन बार समझा, सही से समझने के बाद वापस से बुक पे गया, रफली उसको स्टडी किया जितनी स्पीड से कर सकता हूँ, ठीक है, और स्टडी करने के बाद अपना नोट्स जो भी बनाना है वो बना लो, वो बेटर रहता है और अच्छे से समझ में आ जाता है। ये मेरा थ्योरी है, ये मेरी लॉजिक है कि मैं इस तरह से समझता हूँ। ठीक है, अगले टॉपिक पे आते हैं दोस्तों हम, राष्ट्रवाद क्या है इसके बारे में बात करते हैं। आप सभी से उम्मीद करता हूँ कि अगर आपको कुछ समझ में ना आए तो आप कमेंट करके पूछ लेंगे, ठीक है, क्योंकि थोड़े से टॉपिक्स टफ होते हैं, बड़े होते हैं, ठीक है, तो एक ही वीडियो में कोशिश भी कर, करते हैं करवाने की, तो वो उसके कारण से भी थोड़ा सा दिक्कत होता होगा समझ में नहीं आने का, ठीक है, बट आप अगर कुछ दिक्कत हो तो पूछ सकते हैं कमेंट करके। दूसरा टॉपिक हमारा आता है दोस्तों, राष्ट्र क्या है। तो जो राष्ट्र की जो परिभाषा है, वो उदय हुआ, जो राष्ट्रवाद का उदय हुआ, तो कई सारे विद्वानों के द्वारा ये कहा गया कि इसका उदय सोलहवीं सत्रहवीं शताब्दी के अंदर में हुआ। ठीक है, राष्ट्रवाद का उदय सोलहवीं से सत्रहवीं शताब्दी के बीच में हुआ। ठीक है, अब ऐसा क्यों भाई कि सोलहवीं सत्रहवीं शताब्दी के अंदर में राष्ट्रवाद का उदय हुआ? तो यहाँ पे कहा गया कि व्यक्ति की भक्ति राष्ट्र के प्रति होती है, ठीक है। मतलब देखो यहाँ पे शुरुआत से बात करते हैं, राष्ट्र का जो उदय हुआ वो सोलहवीं से सत्रहवीं शताब्दी के अंदर में हुआ, ये माना गया, ठीक है। कई जगह पे कई सारे विचारकों ने कहा, पर अगर आप भारत के अकॉर्डिंग देखोगे तो भारत के जो राष्ट्रवादी नेता थे उन्होंने बोला कि भारत के अंदर में राष्ट्रवाद की भावना कई हजार साल पुरानी है, ठीक है, ये आज की नहीं है, ये बोला। राष्ट्रवाद होता क्या है, तो यहाँ पे कहा गया है व्यक्ति की जो भक्ति होती है, जो जो मतलब उसके अंदर में डिवोशंस होते हैं, भक्ति होती है, वो राष्ट्र के प्रति होती है हमेशा, ठीक है। आप भारत में रहते हो तो हमारी जो भक्ति है वो हमेशा भारत के प्रति होगी। हम जो अपना इंडियन फ्लैग है, नेशनल फ्लैग है, उसको देखेंगे तो अपना मोटिवेट होंगे, ठीक है। जब हमारा राष्ट्रीय गान होगा तो हम मोटिवेट होंगे। कहीं किसी जगह पे हमें अगर हमें गोल्ड मेडल मिलेगा, कुछ मेडल मिलेगा, हम जीतेंगे, तब हम मोटिवेट होंगे, ठीक है। अभी जैसे मैं न्यूज़ देख रहा था, नीरज चोपड़ा ने अपना ही नेशनल रिकॉर्ड तोड़ दिया, ठीक है। तो बहुत अच्छा लग रहा था अंदर से कि हाँ वी आर इंडियन, यहाँ पे हम प्राउड फील कर रहे थे। जब मुझे पता चलता है कि गूगल के सीईओ इंडियन है, ठीक है, ट्विटर के सीईओ इंडियन है, तो वो बहुत ज़्यादा प्राउड फील होता है कि हाँ यार बंदा अच्छा है, अपना मतलब अपना देश कर रहा है, तो वो चीज़ है। तो व्यक्ति की भक्ति ही राष्ट्र के प्रति होती है, ये कहा जाता है। उदारवाद ने व्यक्ति व्यक्तिगत स्वतंत्रता तथा राष्ट्रवाद की भावना का पोषण किया, ठीक है। जो उदारवाद वाली विचारधारा थी उसने राष्ट्रवाद को बढ़ावा दिया, ठीक है। राष्ट्रवाद को आ, मतलब उसने मोटिवेट किया और आगे बढ़ने का मौका दिया उदारवाद की भावनाओं ने, ठीक है। उदारवाद ने लोगों को सिखाया कि फ्रीडम होता क्या है। तो फ्रीडम के कारण से ही वहाँ पे जब लोगों के अंदर में अपनी सक, अपनी मतलब जो पावर है वो जाना, राइट्स जाना, अधिकार जाना कि क्या अधिकार है, तो वो राष्ट्रवाद की खोज करते हैं और राष्ट्रवाद के लिए निकलते हैं, ठीक है। राष्ट्रवाद ने अठारहवीं शताब्दी में बौद्धिक आंदोलन से प्रभावित किया, ठीक है। जो राष्ट्रवाद था, राष्ट्रवाद का सबसे ज़्यादा जो इम्पैक्ट पड़ा वो बौद्धिक आंदोलन से पड़ा। जब बौद्धिक आंदोलन चलाया गया, बौद्धिक आंदोलन क्या थे, जिसमें समाज सुधार आंदोलन हुए, जैसे राजा राम मोहन राय द्वारा इंडिया के अंदर में आंदोलन हुआ, ठीक है। और भी कई सारे जो आ, समाजवादी परिवर्तनकारी जो लोग थे, उन्होंने जब इस तरह के आंदोलन चलाए, बौद्धिक आंदोलन चलाए, तो उससे राष्ट्रवाद का उदय देखने के लिए मिलता है, ठीक है। इसका यहाँ पे परिवर्तन का स्वरूप देखने के लिए मिलता है कि जहाँ पे स्वरूप उनका प्रभावित होता है, परिवर्तित होता है, ठीक है, समझ में आता है। आगे मैं बात करूँ तो राष्ट्रवाद का जो आदर्श है, जो इनका मेन मोटो है, आदर्श है, वो धर्मनिरपेक्षता के आदर्श के बिना अधूरा है, ये माना जाता है। राष्ट्रवाद की अगर आप बात करते हो तो वहाँ पे धर्मनिरपेक्षता की बात नहीं की जाती है। राष्ट्रवाद के अंदर में सभी लोग समान हैं। आप यहाँ पे अगर एग्जाम्पल लेके देख लो तो भारत की जो आज़ादी हुई उसके अंदर में धर्मनिरपेक्षता की अगर हम बात करते हैं, ठीक है, मतलब बात तो हुई हुई धर्मनिरपेक्षता की, पर कई जगहों पे जो कई सारे लोग थे उन्होंने धर्मनिरपेक्षता को अलग रखकर राष्ट्रवाद की भावना के ऊपर में वर्क किया, जिसके कारण से आज हम आज़ाद भारत के अंदर में सांस ले रहे हैं। अपनी चीज़ें आपको मैं वीडियो बना के पढ़ा रहा हूँ, आप पढ़ रहे हो, ठीक है, तो ये चीज़ें कर रहे हैं। तो इसका मेन सबसे बड़ा रीज़न क्या होता है कि आदर्शवाद के अंदर में धर्मनिरपेक्षता की कोई जगह नहीं होती है। चलिए आप कमेंट करके बताइएगा धर्मनिरपेक्षता होता क्या है, ठीक है। आप में से बहुत सारे स्टूडेंट्स कई बार पढ़ते आ रहे होंगे, MA History के स्टूडेंट हो ऐसे ही, तो एक क्वेश्चन ऑफ द वीडियो है, धर्मनिरपेक्षता होता क्या है, डेफिनेशन जो आपके हिसाब से है वो कमेंट करके बताइएगा, ठीक है।
आगे मैं बात करूँ यहाँ पर तो कहा जाता है कि राष्ट्रीयता की भावना ने परंपरागत रूढ़िवादी शक्तियों को चुनौती दी, ठीक है, उदारवादी प्रकृति को प्रोत्साहन किया, ठीक है। जो राष्ट्रवाद की जो भावना थी, जो रूढ़िवादी शक्तियाँ थी ना, रूढ़िवादी शक्तियाँ क्या होती हैं, रूढ़िवादी शक्तियाँ वो जो पुरानी सोच के होते हैं, तकियानुसी सोच के होते हैं, ठीक है, ऑर्थोडॉक्स जो पर्सन होते हैं उनकी जो सोच थी उसको उन्होंने इम्पैक्ट किया। पहले सोच किस प्रकार की होती थी कि भाई हमेशा एक राजा होगा, किंग होगा, ठीक है, एक राजा के अंदर में ही राज किया जाएगा, ठीक है, वो राजा का ही बच्चा आगे राजा बनेगा। पर ये सारी चीज़ें जो थी वो लोगों को चुनौती दे रही थी, ठीक है। ये राष्ट्रवाद की जब भावना लोगों के अंदर में आ रही थी कि भाई हमारा देश है, वो चुनौती दे रही थी। अब पूरा भारत पाँच सौ पैंसठ राजवाड़ों में बटा हुआ था, ठीक है, तो पाँच सौ पैंसठ राजवाड़ों में बटा हुआ था, तो वो चुनौती लोगों को मिल रहा था। राज्य तो पाँच सौ पैंसठ राज्य हो गए एक तरह से, ठीक है, तो ये चुनौती मिल रहा था लोगों को। उसके बाद क्या गया, राष्ट्र का जब निर्माण हुआ, पूरे भारत का निर्माण हुआ, ठीक है, तब उसके बाद जो राष्ट्रवाद की भावना था उसने क्या किया, ये पाँच सौ पैंसठ राजवाड़ों को चुनौती दिया, ठीक है, जिसके अंदर में मतलब जो ये थे तकियानुसी सोच के भाई हमारा बना हुआ है, हमारा बना हुआ है, सबका अपना अपना रूल रेगुलेशन, ठीक है, तो ये इनको चुनौती मिलता है। उसके बाद ये राष्ट्रवाद की भावना अपना प्रखर आगे बढ़ता है, ठीक है, समझ में आता है। और जो उदारवादी शक्तियां होती है वो राष्ट्रवाद को हमेशा प्रोत्साहन देती है। रीजन क्या होता है कि उदारवाद के अंदर में कहा जाता है, उदार रहना सिखाया जाता है कि भाई किस तरह से आप फ्रीडम की हम बात करते हैं, किस तरह से हम अपने अधिकार की बात करते हैं, किस प्रकार से हम समानता की बात करते हैं, और समानता की बात कर रहे हैं, फ्रीडम की बात कर रहे हैं, तो इन सब के अंदर में क्या होता है, जो राष्ट्रवाद की शक्तियां हैं, राष्ट्रवाद की जो चीज़ें हैं, थिंकिंग है, वो बढ़ती है, प्रमोट होती है, ठीक है, समझ में आता है। तो ये यहाँ पे राष्ट्रवाद कहलाता है, ठीक है, राष्ट्रवाद ये सिंपल सा ये राष्ट्रवाद ये बन जाता है। आगे मैं बात करूँ राष्ट्रवाद का उदय किस प्रकार से हुआ, तो यहाँ पे राष्ट्रवाद के उदय को लेकर कहा जाता है कि ज्ञानोदय, ठीक है, जो ज्ञानोदय का टाइम पीरियड था, ठीक है, इसी बुक के अंदर में जो पहला दूसरा चैप्टर है उसके अंदर मैंने ज्ञानोदय बहुत अच्छे से समझाया। अगर आपको नहीं पता ज्ञानोदय क्या है, ठीक है, तो प्रॉपर दो चैप्टर बने हुए हैं ज्ञानोदय के, आप स्टार्टिंग के कुछ चैप्टर्स को पढ़ लीजिए, आपको समझ में आ जाएगा ज्ञानोदय है क्या, ठीक है। तो ज्ञानोदय के अंदर में क्या हुआ, एक तरह से पुनः जागरण, लोगों के अंदर में ज्ञान की उत्पत्ति आना शुरू हुआ, ठीक है, लोग जानने लगे कि क्या चीज़ें ज़रूरी हैं, किस प्रकार से ज़रूरी हैं, तो वो जानने लगे, ज्ञानोदय हुआ, ठीक है। जहाँ पे सामाजिक आंदोलन चलाए गए, ठीक है, सामाजिक सुधार आंदोलन चलाए गए, जिसके अंदर में भारत के अंदर में सती प्रथा, राजा राम मोहन द्वारा जो बा-, बाल विवाह, इन सब चीज़ों के ऊपर में जो चीज़ें चली वो सारा ज्ञानोदय का एक कारण रहता है, ठीक है, समझ में आता है। तो राष्ट्रवाद का उदय के पीछे सबसे बड़ा कारण माना जाता है ज्ञानोदय का, ठीक है। ज्ञानोदय के अंदर में इंग्लैंड तथा फ्रांस की जो क्रांति हुई उसके परिणाम स्वरूप जो राष्ट्रवाद की भावना उत्पन्न हुई, क्योंकि ज्ञानोदय के अंदर में क्या हुआ, इंग्लैंड का अगर एग्जाम्पल लें या फ्रांस का एग्जाम्पल लें तो दोनों के अंदर में लोगों के अंदर में भावना जगी कि भैया हमारा अधिकार क्या है, ठीक है, ये लोग हमारा शोषण कर रहे हैं, ये लोग हमारे अधिकारों को हनन कर रहे हैं, ठीक है, हमें इनके खिलाफ लड़ना चाहिए। ये सब जब लोगों को समझ में आया, ये चीज़ें जब समझ गए लोग, तो उसके बाद लोगों ने क्या किया, अपने अधिकारों को लेकर लड़ना शुरू किया। और लड़ते समय उन्होंने ये बात याद रखा कि हम अपने लिए नहीं लड़ रहे, हम अपने देश के लिए लड़ रहे हैं, हम अपने राष्ट्र के लिए लड़ रहे हैं, और वो चीज़ें वहाँ पे राष्ट्रवाद की भावना वहाँ पे उत्पत्ति करता है, ठीक है, समझ में आता है।
ये जो राष्ट्रवाद वाला टॉपिक है ना, ये पहले भी मैंने अच्छे से बहुत सारे समझा रखा है। इसके जो पीछे के चैप्टर्स है वो भी ऑलमोस्ट राष्ट्रवाद के ऊपर में ही डिपेंड है, ठीक है। तो बेस्ड है, तो आप उसको भी अगर थोड़ा सा समझोगे तो आपको अच्छे से समझ में आएगा ये वाला चैप्टर भी, ठीक है। तो ऑलमोस्ट MA History की जितनी भी आप बुक है, चैप्टर है, सभी के अंदर में क्वालिटी क्या है कि एक दूसरे से वो इंटरलिंक है, ठीक है। इंटरलिंक होने के कारण से क्या है कि अगर एक भी चैप्टर आप छोड़ोगे तो दूसरा चैप्टर समझ में नहीं आएगा, यहाँ पे एक ये रीज़न भी रहता है। राष्ट्रवाद का उदय देखा जाता है कि शासन तंत्र में देवीय अधिकारों औचित्य की औचित्य नहीं है, ठीक है। मतलब जैसे यहाँ पे क्या देखा गया राष्ट्रवाद का उदय से पहले कि जो शासन तंत्र होता था, जो राजा होते थे वो अपने आप को देवी की तुलना मानते थे कि उन्होंने जो बोला वो भगवान के स्वरूप है, ठीक है। वहाँ पे धर्म का बहुत ज़्यादा हस्तक्षेप होता था राज्य के कार्य में, ठीक है। और एक तरह से इंटरफेरेंस बहुत ज़्यादा रहता था कि भैया ये किस तरह से राज्य चल रहा है, क्या हो रहा है, क्या नहीं हो रहा, तो वो चीज़ें रहती थी। पर जब ज्ञानोदय का शुरुआत हुआ, राष्ट्रवाद की भावना की शुरुआत हुई, तो वो चीज़ें खत्म किया गया। देवीय अधिकार जो राजा शासन तंत्र के अंदर में देवीय अधिकार दिए गए थे उसको एक तरह से खत्म किया गया, ठीक है, समझ में आता है। और यहाँ पे देवीय अधिकार खत्म करने के साथ साथ यहाँ पे दक्षिण एशिया के राष्ट्र मतलब देवी सॉरी यहाँ पे देवी अधिकार खत्म करने के साथ साथ व्यक्ति की स्वतंत्रता के ऊपर में बात किया गया, ठीक है, कि व्यक्ति की स्वतंत्रता इंपॉर्टेंट है, ना कि देवी अधिकार इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर इसके ऊपर भी, भी जोर दिया गया, ठीक है, समझ में आता है। अब दोस्तों मैं बात करता हूँ यहाँ पे अगला जो हमारा टॉपिक है, तीसरा टॉपिक, दक्षिण एशिया में राष्ट्रवाद। दक्षिण एशिया की अगर मैं राष्ट्रवाद की बात करूँ तो दक्षिण एशिया के राष्ट्रवाद के अंदर में कहा जाता है कि राष्ट्रवाद ने विश्व में राजनीतिक सीमाओं में बदलाव लाया, ठीक है। जो राष्ट्रवाद का निर्माण होने से क्या हुआ, जो राजनीतिक सीमाएं, जैसे मान लो भारत की सीमाएं ऐसे हैं, तो राष्ट्रवाद का जब निर्माण होना शुरू हुआ तो उसके अंदर में राजनीतिक सीमाएं में बदलाव हुआ। कैसे? अगर आप पहले का भारत का मैप देखोगे कि भारत किस प्रकार का है स्टार्टिंग में, तो भारत आपको अलग दिखेगा। मैप के अंदर में अगर मैं बात करूं तो भारत इस ऊपर में ऐसा, ठीक है, और ऐसे करके इधर ऐसे करके, मतलब पूरा बना हुआ है भारत हमारा, ठीक है। पर स्टार्टिंग में क्या कुछ इस तरह का था? नहीं, बिल्कुल नहीं। जब ऊपर से कश्मीर से अगर आप लेकर जाओगे ना तो पूरा अफगानिस्तान, पाकिस्तान, ये सारा भारत के पार्ट थे। पर पाकिस्तान के अंदर में क्या हुआ, राष्ट्रवाद की भावना जागृत हुई। भाई उन्होंने बोला कि हमें धर्म के आधार पर हमारा विभाजन कर दीजिए। तो धर्म के आधार पर जब विभाजन हुआ तो वो पाकिस्तान बन गए और हम इंडिया बन गए, हिंदुस्तान बन गए, ठीक है। तो पाकिस्तान हिंदुस्तान ये दो राज्य देश निकले, राष्ट्र निकले, ठीक है। और ये कहता है कि यहाँ पे ना जब राष्ट्रवाद की भावना बनती है तो वहाँ पे सीमाओं, जो राजनीतिक सीमाएं होते हैं उसका परिवर्तन होता है, बदलाव होता है। अब देखो पहले हमारी राजनीतिक सीमा ये थी, ठीक है, बाद में पाकिस्तान के निर्माण के बाद हमारी सीमा ये बन गई, तो ये इस तरह से बदलाव होता है, ठीक है, समझ में आता है।
भारतीय राष्ट्रवाद ने भूवर्गीकरण वर्गीय राष्ट्रवाद के अंदर में रखा गया, ठीक है। जैसे भारतीय जो भारत का जो राष्ट्रवाद था वो भूवर्गीय राष्ट्रवाद के अंदर में रखा गया, जिसमें जमीन को लेकर लड़ाई हमारी थी, अलग अलग जगह पर अलग अलग थी। फ्रांस के अंदर में जो थी वो जन जागरूकता को लेकर लड़ाई थी, ठीक है, उनके अधिकारों को लेकर लड़ाई थी। पर भारत की जो लड़ाई थी वो जमीन को लेकर लड़ाई थी, ठीक है, चाहे किसान उसके अंदर में पार्टिसिपेट कर रहा हो आज़ादी के आंदोलन में, चाहे कुछ और, ठीक है। अंग्रेजों ने हमारी ज़मीन पर कब्जा कर रखा था, उसको लेकर लड़ाई यहाँ पे राष्ट्रवाद के अंदर में चल रही थी। ये उपनिवेशिक विरोधी था। भारत का जो पूरा राष्ट्रवाद था वो उपनिवेशिक विरोध पर बेस्ड था कि भैया हमें अंग्रेजों का विरोध करना है, इसके ऊपर में ये बेस्ड था। राष्ट्रवाद ने राष्ट्र राज्य की भावना को स्थापना करी, ठीक है, राष्ट्र राज्य, ठीक है, राष्ट्र राज्य की स्थापना की गई राष्ट्र राष्ट्रवाद के द्वारा, ठीक है। आगे मैं बात करूं तो यहाँ पे अंग्रेजी शासनकाल में तीन तरह की संस्कृतियां मौजूद थी जिसके बेसिस पे राष्ट्रवाद को बढ़ावा मिला। पहली जो शक्तियां थी वो थी इस्लामिक शक्तियां, ठीक है, यहाँ पे इस्लामिक शक्तियां मौजूद थी। दूसरी जो शक्ति थी ब्राह्मण शक्ति मौजूद थी, ब्राह्मणवादी संस्कृति मौजूद थी, और अंग्रेजी शिक्षा। यहाँ पे तीन तरह की चीज़ों पे फोकस किया गया, ठीक है। मतलब मान के चलो तीन तरह के कल्चर, तीन तरह के संस्कृति भारत के अंदर में मौजूद थे अंग्रेजी शासनकाल के दौरान में, जिसमें एक आ जाता है इस्लामिक, ठीक है, इस्लामिक के अंदर में इस्लाम धर्म को मानते हैं, जिसमें वो यूपी बिहार के मेनली थे, और यूपी बिहार के साथ साथ वो क्या था, उनका जो भाषा था वो उर्दू था। मतलब एक तरह के कल्चर के लोग वहाँ पे थे। तो तीन तरह के कल्चर के में दिख जाते हैं। एक तो हमारा हो जाता है ब्राह्मणवादी, वो इस्लामिक, दूसरा हो जाता है हमारा ब्राह्मणवादी, ब्राह्मणवादी के अंदर में जो हिंदू लोग थे और प्रमुख उच्च वर्ग जो था वो इसके अंदर में आ जाता है। और तीसरा जो हमारा था अंग्रेजी शिक्षा, कुछ लोग थे जो अंग्रेजी शिक्षा को सपोर्ट कर रहे थे, ठीक है, वो अंग्रेजी शिक्षा का एक अलग ग्रुप बन गया था, जो पढ़े लिखे थे, अंग्रेजों को सपोर्ट करते थे, अंग्रेजों को अच्छा बताते थे, तो उनका एक अलग ग्रुप बन गया था। तो ये तीन तरह के यहाँ पे समुदाय हमारे भारत के अंदर में अंग्रेजी शासनकाल के दौरान में देखने के लिए मिल जाता है, ठीक है, समझ में आता है। यहाँ पे मैं बात करूँ आगे तो राष्ट्रीय आंदोलन ने भाषाई एवं सांस्कृतिक रूप से बहुलतावादी विभिन्नता के बहुलतावादी थी। मतलब भारत के अंदर में जो राष्ट्रवादी आंदोलन चल रहा था उसके अंदर में बहुलतावादी, बहुलतावादी मतलब क्या, एक से अलग तरह की चीज़ें देखी जा रही थी, भाषा को लेकर, संस्कृति को लेकर ये देखा जा रहा था। भारत की अगर आज भी हम बात करें तो भारत के अंदर में पता नहीं कितने भाषाएं हैं, ठीक है, ऑलमोस्ट हर आपके अगर आप ना हर दस मतलब दस किलोमीटर चलोगे, ठीक है, अपने घर से आप जहाँ पे भी बैठे हो ना, वहाँ से हर दस किलोमीटर के अंदर में जो लैंग्वेज है, ठीक है, लैंग्वेज के अंदर में कुछ ना कुछ परिवर्तन आ जाता है। आपके यहाँ पे किसी चीज़ को कुछ बोलते हैं तो हल्का सा आगे बढ़ोगे तो उसको किसी और तरीके से कुछ और बोला जाता है। हर दस किलोमीटर में लैंग्वेज चेंज है, तो सोच सकते हो कितना सारा लैंग्वेज है भारत के अंदर में, ये कहा जाता है, सिंपल सी बात। दूसरा यहाँ पे कहा जाता है कि विभिन्नता में एकता विशेषता थी भारत के अंदर में। भारत के अंदर में डाइवर्सिटी जो थी, बहुत सारे लोग अलग अलग थे, पर उन सभी के अंदर में राष्ट्रवाद की जो भावना थी वो एक थी, ठीक है। अब कोई हिंदू है, कोई मुस्लिम है, ठीक है, ये चीज़ें, कोई गुजराती बोलता है, कोई मराठी बोलता है, कोई बंगाली बोलता है, कोई हिंदी बोलता है, कोई भोजपुरी बोलता है, पर सभी जगह से जो राष्ट्रवाद के लिए लोग आ रहे थे लड़ने के लिए, उन सभी के अंदर में जो भावना थी वो सेम थी, ये कहा गया। तो मतलब एकता में विभिन्नता में एकता की भावना थी भारत के अंदर में। और अगर मैं बहुलतावादी की बात करूँ, बहुलतावादी और अहिंसा, ये भारत की कमजोरी के तौर पे देखा गया, ठीक है। जो विचारक थे वो कहते हैं कि बहुलतावादी मतलब एक से ज़्यादा चीज़ें, डिफरेंट चीज़ें, वो भारत की कमजोरी बनी, ठीक है। अब जैसे हिंदू था तो अगर एक ही आइडियोलॉजी के सारे लोग होते हैं, ठीक है, एक ही तरह के एक ही आइडियोलॉजी के सारे लोग होते तो कभी पाकिस्तान का निर्माण होता ही नहीं, पूर्वी पाकिस्तान पश्चिमी पाकिस्तान का कभी निर्माण होता ही नहीं, ठीक है। क्योंकि अगर सब सेम ही है तो किसी को कुछ और डिमांड नहीं होगा ना, ये सिंपल सी बात रहती। पर यहाँ पे पाकिस्तान जो इस्लाम धर्म वाले थे उन्होंने बोला कि भैया हमें अलग देश चाहिए, तो उन्होंने अलग मांग लिया, ठीक है। तो इस तरह से चीज़ें बनती हैं, समझ में आता है। तो यहाँ पे ये कहा गया कि भाई ये जो बहुलतावादी है और अहिंसा है वो राष्ट्रवाद की कमजोरी के तौर पे देखा गया। अहिंसा में क्या जाता है, जहाँ पे लड़ाई झगड़ा नहीं करना, भारत गांधी जी ने बोला कि भैया हमें लड़ाई झगड़ा बिल्कुल नहीं करना, तो ये राष्ट्रवाद की कमजोरी के तौर पे यहाँ पे देखा गया, ठीक है। उन्नीस सौ सैंतालीस के अंदर में प्रशासनिक एकता भारत के अंदर मौजूद थी। जब हमारा देश आज़ाद हुआ उन्नीस सौ सैंतालीस के अंदर में, तो ये स्टडी किया गया कि भारत के अंदर में प्रशासनिक एकता, ठीक है, प्रशासन में एकता तो मौजूद थी, पर राजनीतिक एकता पाने की कोशिश किया जा रहा था भारत के द्वारा, ठीक है। राजनीतिक एकता मतलब क्या, छोटी छोटी कई सारी पार्टियां थी, ठीक है, जिसमें अलग अलग तरह के सबके मोटिवेशन थे। मुस्लिम लीग था, वो चाहता था भारत से पाकिस्तान अलग बने, ठीक है, कांग्रेस अलग चाहता था, ठीक है, सबकी मतलब अलग अलग अपने मोटिवेशन थे, मोटिव मोटिव था। तो उसके कारण से ये देखा गया कि राजनीतिक एकता पाने की कोशिश की गई, जबकि प्रशासनिक एकता भारत के अंदर में मौजूद थी। उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद में सामूहिक संस्कृति का विकास हुआ, ठीक है, टोटल एक संस्कृति के तौर पर भारत का विकास होना शुरू हुआ, ठीक है। सांस्कृतिक तथा भाषाई एकता नहीं हो पाया, ठीक है, सा, मतलब सांस्कृतिक रूप से विकास, सामूहिक रूप से तो विकास करना शुरू किया भारत ने, पर अगर आप बात करोगे सांस्कृतिक रूप में, ठीक है, कल्चर के रूप में, भाषा के रूप में, तो भारत कभी भी उसका विकास नहीं कर पाया। इवन अभी भी हम विकास नहीं कर पाए हैं, क्योंकि देखो कल्चर तो सबका अलग अलग है। कोई गुजरात में जाओगे तो गुजराती कल्चर दिखेगा, बंगाल में जाओगे तो बंगाली कल्चर दिखेगा, भाषा भी सेम नहीं है, ठीक है। तो अब कोई अपना कल्चर छोड़कर दूसरे कल्चर क्यों अपनाएगा, और दूसरे की कल्चर अपनाने की बात रही तो वो बोलेगा भैया मैं तुम्हारा क्यों अपनाऊँ, तू हमारा अपना ले, ठीक है। तो ये भी चीज़ें रहेगा, तो कभी भी हम इसके अंदर में वो कायम, एकता कायम नहीं कर सकते, यहाँ पे ये भी देखा गया है, ठीक है, समझ में आता है। आगे मैं बात करूँ दोस्तों पाकिस्तान के राष्ट्रवाद के बारे में, तो पाकिस्तान का राष्ट्रवाद किस प्रकार का है, तो वो दो राष्ट्रों के सिद्धांत पर बेस्ड है। दो राष्ट्रों का सिद्धांत क्या, जिसमें भारत के दो टुकड़े हुए, हिंदुस्तान के दो टुकड़े हुए, तो पाकिस्तान का जो राष्ट्रवाद है वो दो राष्ट्रों के सिद्धांत पर बेस्ड है, जिसमें हिंदू और मुसलमान दो राष्ट्र हैं, ठीक है। बाहर पाकिस्तान का टुकड़ा भी इसी बेस पे किया गया कि टू नेशन थ्योरी के आधार पर, जिसके अंदर में कहा गया कि भारत और भारत के अंदर में रहने वाले जो लोग हैं उसमें एक जो मतलब बड़ी आबादी है वो मुस्लिमों की है और दूसरी जो बड़ी आबादी है वो हिंदुओं की है, ठीक है। तो दोनों को अलग अलग कर दिया जाए, मुस्लिमों को अलग राष्ट्र दे दिया जाए, ठीक है, और वो वहाँ चले जाएंगे रहने के लिए। और ये हुआ भी, पाकिस्तान का निर्माण किया गया, पर क्या हुआ कि कुछ चीज़ें खराब रही हमारे भारत के अंदर में, जिसके कारण से बीच में ही रोका रोक दिया गया। और बहुत सारे मुस्लिम जो थे भारत के अंदर में रह गए और बहुत सारे जो लोग थे वो पाकिस्तान के अंदर में चले गए। बहुत सारे हिंदू जो थे वो पाकिस्तान के अंदर में ही रह गए और बहुत सारे हिंदू जो थे वो भारत के अंदर में भी आ गए, ठीक है। तो इस तरीके से पाकिस्तान का जो निर्माण हुआ वो दो राष्ट्रों के सिद्धांत पर हुआ, ठीक है, हिंदू मुस्लिम राष्ट्रों के सिद्धांत पर हुआ। भारतीय मुस्लिम स्वयं एक राष्ट्र है, ये उन्होंने प्रदर्शित किया कि जो भारत के अंदर में आज़ादी से पहले भारत के जो मुसलमान हैं वो स्वयं को अपने आप को एक राष्ट्र के तौर पर दिखाने लगे कि भैया हम एक राष्ट्र हैं, उनका पूरा एक गैंग है, पूरा एक ग्रुप है, ठीक है, एक समुदाय है, ठीक है। और राष्ट्र का मैंने परिभाषा दिया था आपको कि जब एक मानव समुदाय जाति किसी भूभाग पर रहता है तो वहाँ पर राष्ट्र का निर्माण करता है। तो जो पाकिस्तान का साइड था वहाँ पर सबसे ज़्यादा मुस्लिम आबादी रहते थे, भारत के अलग अलग जगहों पर मुस्लिम आबादी रहते थे। तो उन्होंने अपने आप को एक सम, एक राष्ट्र के तौर पर प्रदर्शित किया कि भैया हम पूरे पूरे अपने आप में एक देश हैं, ठीक है, हमारी आबादी इतनी बड़ी कि हम पूरे पूरे एक देश हैं, तो हमें अलग करो तो भैया। तो ये सोचकर यहाँ पे अलग हुआ, ठीक है, समझ में आता है। ये राष्ट्रवाद का जो था ये धार्मिक पहचान के तौर पे इंट्रोड्यूस हुआ, ठीक है। जो ये राष्ट्रवाद है पाकिस्तान का ये धार्मिक आधार पर इंट्रोड्यूस किया गया। पाकिस्तान के राष्ट्रवाद के अंदर में हम बात करें तो यहाँ पर धार्मिक एकता मौजूद थी, ठीक है। आज भी अगर आप देखोगे पाकिस्तान के राष्ट्रवाद के अंदर में तो यहाँ पे धार्मिक एकता मौजूद है, ठीक है। भौगोलिक एकता का अभाव था, ठीक है। भौगोलिक एकता का अभाव कैसे रहा कि एक तो पाकिस्तान इस साइड में बना, दूसरा साइड पाकिस्तान इधर बना, पूर्वी पाकिस्तान, ठीक है, पश्चिमी और पूर्वी पाकिस्तान। तो पूर्वी पाकिस्तान का जो कल्चर था वो बहुत हद तक अलग था, जिसके अंदर में जैसे वो बंगाली बोलते थे क्योंकि वो पश्चिम बंगाल से अलग हुए थे। और पूर्वी पाकिस्तान के ऊपर में, ठीक है, पश्चिमी पाकिस्तान के द्वारा क्या क्या थोपा गया, बहुत सारी चीज़ें थोकी थोपी गई, ठीक है, ज़बरदस्ती उनके ऊपर लागू किया गया, उनके ऊपर रेगुलेट दबाने की कोशिश की गई, जिसके कारण से क्या होता है वो भी आज़ादी की मांग शुरू कर देते हैं और आगे चलकर बांग्लादेश के रूप में वो आज़ाद होते हैं। इनका जो राष्ट्रवाद की अगर मैं बात करूँ तो आर्थिक विभिन्नता थी बांग्लादेश के राष्ट्रवाद के अंदर में, और मतलब इनके राष्ट्रवाद का उदय होने का मेन कारण क्या बना, आर्थिक विभिन्नता, ठीक है, लोगों में डिफरेंस थी। अब ये जो पूरी एक जो मेन पाकिस्तान, जो आज का मेन पाकिस्तान है, यहाँ के लोग काफ़ी हद तक समृद्ध थे, पर जो पूर्वी पाकिस्तान के जो लोग थे वो उतने ज़्यादा समृद्ध नहीं थे। तो आर्थिक विभिन्नता थी बहुत ज़्यादा लोगों के अंदर में। भाषाई आधार पर वो डिफरेंट थे, ठीक है। जो पूर्वी पाकिस्तान के लोग थे, बांग्लादेश के जो लोग थे, वो भाषा के आधार पर बहुत ज़्यादा अलग थे, ठीक है। पश्चिमी पाकिस्तान के लोग वहाँ पे हिंदी, मतलब उर्दू हिंदी में बात करते थे, नॉर्मली उर्दू में बात करते थे, पर जबकि पूर्वी पाकिस्तान के अंदर में वहाँ पे बंगाली के अंदर में बात किया जाता था, बंगाली लैंग्वेज का यूज़ किया जाता था, उर्दू और बंगाली लैंग्वेज का। तो उर्दू बहुत कम था, बंगाली ज़्यादा था। तो उसके कारण से क्या देखा गया, भाषा, संस्कृति, आर्थिक विभिन्नता होने के कारण से लोगों के अंदर में राष्ट्रवाद की चीज़ें उत्पन्न हुई कि भैया हमें अलग कर दो, हम भी अलग हैं आपके से, आप जैसे नहीं हैं, ठीक है। उसके कारण से यहाँ पे राष्ट्रवाद का निर्माण होता है। और पाकिस्तान ने क्या किया, अपनी चीज़ें इस पर थोपने की कोशिश करी, लादने की कोशिश करी, ठीक है। धार्मिक एकता के आधार पर इन्होंने जब बांग्लादेश जो लोग बना उसके अंदर में ऑलमोस्ट जो नंबर था वहाँ पे पॉपुलेशन का जो नंबर था वो बंगाली बोलते थे, बंगाल के बिलोंग करते थे, उसके कारण से यहाँ पे बांग्लादेश का निर्माण हुआ। यहाँ पे बांग्लादेश के निर्माण में भारत ने बहुत क्रिटिकल रोल प्ले किया।
ठीक है, भारत चाहता, जैसे इवन बहुत सारे जो पॉलिटिकल एनालाइजर थे वो ये सोच रहे थे कि भारत और बांग्लादेश की जो कल्चर है, पश्चिम बंगाल हमारा जो भारत का पार्ट है, पश्चिम बंगाल और बांग्लादेश का जो कल्चर है ऑलमोस्ट 99.9% सेम है, तो क्या पता भारत उसको अपने में मिला ले, मिला भी सकता था और कोई कुछ कर भी नहीं पाता। ठीक है, पर भारत ने ऐसा नहीं किया, उसको एक देश बनने में सपोर्ट किया और बंगाल बांग्लादेश को एक देश के तौर पर प्रमोट किया। ठीक है, समझ में आता है। तो इस तरीके से यहाँ पे ये वाला टॉपिक हमारा यहाँ पर कल चलता है। आगे मैं बात करूँ दोस्तों अन्य राष्ट्र की बात करूँ तो पंजाब के अंदर में खालिस्तान, ठीक है, ये भी अपने आप को एक राष्ट्रवाद के तौर पर दिखाते हैं कि भैया हम भी एक राष्ट्र हैं। ठीक है, जम्मू एवं कश्मीर के अंदर में आज़ाद कश्मीर, जो अलग अलग जो लोग हैं जो आतंकवादी हमले कर रहे होते हैं और अपने आप को दिखाते हैं कि हम आज़ाद कश्मीर के हैं, ठीक है, तो वो एक आज़ाद कश्मीर की मांग करते हैं, ठीक है, कि भारत से कश्मीर को अलग कर दो, अलग आज़ाद कर दो, ठीक है, तो आज़ाद कश्मीर की मांग करते हैं, ठीक है, वो भी उनका भी एक राष्ट्रवाद है। श्रीलंका के अंदर में तमिल जो लोग थे, जो तो भारत के तमिल जो मुख्य निवासी थे वो श्रीलंका में रहते थे, तमिल इल्लम के द्वारा वहाँ पे आतंकवादी गतिविधियाँ चलाई गई, एक प्रकार की आतंकवादी गतिविधियाँ ही थी, ठीक है, वो भी अपने आप को एक राष्ट्रवाद बताते हैं कि हम अपने देश के लिए लड़ रहे हैं। पर क्वेश्चन यहाँ पे ये बनता है कि पंजाब में खालिस्तान, जम्मू कश्मीर में आज़ाद कश्मीर और श्रीलंका में तमिल इल्लम, ये तीनों के द्वारा जो चीज़ें करी गई, क्या वो सच में ही राष्ट्रवाद का पार्ट है, क्या राष्ट्रवाद है? ये मुझे कमेंट करके बताइएगा आप, क्या आपका क्या मानना है। ठीक है, समझ में आता है। अगला जो हमारा टॉपिक रहेगा दोस्तों, यहाँ पे हम अगले टॉपिक की बात करें तो यहाँ पे हम आते हैं ग्लेनर का राष्ट्रवाद के ऊपर में। ठीक है, यहाँ पे जो अलग अलग विचारकों के द्वारा जो राष्ट्रवाद का डेफिनेशन दिया गया उसके ऊपर में हम यहाँ पे बात करते हैं। यहाँ पे अलग अलग विचारकों के द्वारा डेफिनेशन दिया गया कि राष्ट्रवाद होता क्या है, जिसके अंदर में प्रमुख तौर पर ग्लेनर का राष्ट्रवाद और एंथनी स्मिथ के राष्ट्रवाद की हम बात करते हैं। ग्लेनर ने यूरोप के जो हिस्से थे उसको चार पार्ट में डिवाइड कर दिया, ठीक है, और चार पार्ट के अंदर में डिवाइड करने के बाद कहा गया कि हमने भाई वर्गीकृत किया है वो राष्ट्रवाद को, टोटल वो चार पार्ट में डिवाइड है। ठीक है, कैसे कैसे, तो पहले पार्ट के अंदर में उन्होंने बोला कि जो यूरोप के आ, मतलब पहले पार्ट के अंदर में फ्रांस, इंग्लैंड, स्पेन, पुर्तगाल, ठीक है, फ्रांस हो गया, इंग्लैंड हो गया, ठीक है, पुर्तगाल हो गया, स्पेन हो गया, ये जो कंट्री है इनके राष्ट्रवाद की बात की गई, जिसमें कहा गया कि राष्ट्रवादी तत्व पहले से मौजूद था इनके अंदर में, ठीक है, जो राष्ट्रवादी तत्व है इन सभी कंट्री में पहले से ही मौजूद था। ठीक है, यहाँ पे जो प्रक्रिया थी जो राष्ट्रवाद को बनाने की, एक राष्ट्रवादी भावना को बनाने की, वो राष्ट्र बनाने की, वो बहुत ज़्यादा सहज और शांतिपूर्ण था, संघर्ष मुक्त था, ज़्यादा संघर्ष नहीं करना पड़ा, ये यहाँ पे देखा गया। ठीक है, रीज़न क्या था कि इनमें कल्चर सेम था, ऑलमोस्ट जो लोग रहते थे वो कल्चर के आधार पर, भाषा के आधार पर सेम थे, पहले से ही रह रहे थे, लोगों की इच्छा थी कि सब चीज़ किया जाए, तो मतलब भावना एकता, एकता था, एकता का समरूपता था, तो उसके कारण से यहाँ पे ज़्यादा मुश्किल नहीं हुआ और सहज रूप से यहाँ पे राष्ट्र का निर्माण हो गया। तो ग्लेनर ने वर्गीकरण इस तरह से किया कि राष्ट्र चार प्रकार के होते हैं। पहला के अंदर में इन कंट्री के एग्जाम्पल दिया, दूसरे राष्ट्रवाद के अंदर में वो कहते हैं कि पूर्वी रोमन साम्राज्य, जो रोमन साम्राज्य था, रोमन साम्राज्य के अंदर राष्ट्रवाद की बात करते हैं वो, जिसमें कहा गया कि भूभाग की सांझी संस्कृति मौजूद थी, जो ज़मीन है वो उसकी तो सांझी संस्कृति मौजूद थी, आपस में जो दो टुकड़े, मतलब आज के समय में इटली और जर्मनी की बात करें उसकी हम बात कर रहे हैं, तो कहते हैं कि यहाँ पे तो भूभाग तो सेम था, जो ज़मीन है वो तो सेम है, वहाँ पे कल्चर सेम है, ठीक है, भूभाग पर पर राज्य नहीं था, ठीक है। क्यों राज्य नहीं था? क्योंकि एक साइड पे तो राज्य बसा हुआ था, दूसरी साइड पे सूखा था, एकदम बिराना था, बिखरा हुआ था। मतलब ये कहा जाता है कि पूरा जो इतना बड़ा देश है, देश के अंदर में एक साइड पे केंद्रीकृत राज्य बसे हुए थे, लोग बसे हुए थे, दूसरी तरफ पे बिखराव था, बिखरा हुआ था, ठीक है, दूसरी तरफ बिखराव था। तो उसके कारण से यहाँ पे जो राष्ट्रवाद का जो प्रक्रिया था वो एकीकरण की प्रक्रिया के रूप में देखा गया, जहाँ पे राष्ट्रवाद को एकीकरण के तौर पे अपनाया गया कि किस तरह से दोनों को मिलाकर एक किया जाए, किस तरह से एक तरह का फैलाव लाया जाए, यहाँ पे ये राष्ट्रवाद इस प्रकार से आगे बढ़ाया जाता है दोस्तों, ठीक है, समझ में आता है। तो ये ग्लेनर ने दूसरा राष्ट्रवाद का वर्गीकरण के तौर पर देखा गया। तीसरा जो हमारा आता है, तीस, तीसरा आता है यहाँ पे पोलैंड, युगोस्लाविया, यूनान, ठीक है, बल्कान राज्य, ये सारे तीसरे वाले के अंदर में वर्गीकृत किया गया, जिसमें कहा गया कि राष्ट्रवाद का जो स्वरूप है वो कठोर माना गया, ठीक है, राष्ट्रवाद के स्वरूप को कठोर के तौर पर देखा गया कि कठोर है, अनुदार है, ठीक है, ये देखा गया। यहाँ पे राज्य और संस्कृति मौजूद थे, राज्य और संस्कृति मौजूद थे, इसके निर्माण में हिंसा, जातीय संघर्ष, ठीक है, और स्थानांतरण हुआ, ठीक है। राज्य और संस्कृति तो मौजूद थे, ठीक है, राज्य के अंदर में राज्य और संस्कृति तो मौजूद थे, पर फिर भी यहाँ पे राष्ट्रवाद की जो भावना था उसके निर्माण के लिए, राष्ट्र के निर्माण के लिए क्या हुआ, हिंसा देखने के लिए मिलती है, ठीक है, जातीय संघर्ष, अलग अलग जाति के लोग थे, डिफरेंस कल्चर के लोग थे, वो देखने के लिए मिलता है। क्योंकि देखो पोलैंड के अंदर में पोलिश लोग थे, युगोस्लाविया के अंदर में अलग तरह के लोग थे, यूनान के अंदर में अलग थे, ठीक है, बल्कान में अलग लोग थे, तो उसके कारण से कहते हैं यहाँ पे जातीय संघर्ष बहुत ज़्यादा देखने के लिए मिलता है, ठीक है, हिंसा होती है, लोग एक जगह से दूसरी जगह स्थानांतरण भी होते हैं, तो यहाँ पे ये देखने के लिए मिल जाता है। चौथा जो ग्लेनर ने वर्गीकृत किया, यहाँ पे रूस के बारे में वो बात करते हैं, रूस के राष्ट्रवाद के बारे में। तो रूस के राष्ट्रवाद के अंदर में बात करें तो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के टाइम पर साम्राज्यवादी विचारधारा, ठीक है, जो समाजवादी विचारधारा है, साम्राज्यवादी विचारधारा है, उसका इंट्रोड्यूस होता है और उसके आधार पर यह कहा जाता है कि राष्ट्रवाद की भावना बहुत ज़्यादा प्रखर होती है, बढ़ती है, ठीक है। और जारशाही, जो जारशाही वहाँ का जो वो लीडर था, ठीक है, जारशाही ने राष्ट्रवादी भावना को अपने टाइम पीरियड में दबाने की कोशिश करी, बलपूर्वक उसे दबाया, ठीक है। उसके बाद साम्राज्यवादी शासन बनता है और उसने राष्ट्रवादी सामना को मतलब आगे बढ़ाने में कोशिश करा, आगे आगे बढ़ाया उसने, ठीक है, राष्ट्रवादी सामना को, भावना को सपोर्ट किया साम्राज्यवादी ने, साम्राज्यवादी ने, साम्यवादी ने, समाजवादी ने, ठीक है।
पर सोवियत रूस, जो सोवियत रूस है उसके पतन होने के साथ साथ में राष्ट्रवाद की भावना देखने के लिए मिलती है। आपको पता होगा उन्नीस सौ इक्यानवे में, उन्नीस सौ इक्यानवे में सोवियत संघ का पतन हुआ, सोवियत संघ यूएसएसआर का पतन हुआ, तो उसमें से कई सारे राष्ट्र बने, ठीक है, जिसके अंदर में रूस हो गया, यूक्रेन हो गया और बहुत सारे राष्ट्र बने। तो जो रूस का पतन हुआ सोवियत संघ में से, उसका एक मेन कारण ये देखा गया कि रूस के लोगों के अंदर में राष्ट्रवाद की भावना थी, ठीक है, और राष्ट्रवाद की भावना के कारण से इसका पतन हुआ, ठीक है। जबकि जो राज्य का निर्माण देखा जाता है, क्योंकि राष्ट्रवाद की भावना के लिए राज्य का निर्माण बहुत ज़रूरी है, तो राज्य का निर्माण का जो मेन देखा जाता है चीज़ें, वो रूस के पतन के बाद शुरू होता है, ठीक है। यूएसएसआर के अंदर में तो एक संगठित राज्य बने हुए थे, पूरा एक देश था, पर बाद में जब यूएसएसआर का पतन होता है तो उसके बाद राज्य का निर्माण यहाँ पे शुरू हो जाता है। तो दोस्तों ये ग्लेनर का राष्ट्रवाद इस प्रकार का था। एंथनी स्मिथ के राष्ट्रवाद की बात करो तो एंथनी स्मिथ भी राष्ट्रवाद को लेकर बोलते हैं कि भैया किस तरह से राष्ट्रवाद होना चाहिए, राष्ट्रवाद है क्या, ये एंथनी स्मिथ के द्वारा बोला जाता है। एंथनी स्मिथ ने कहा जाता है कि राज्य को प्रोत्साहन करना चाहिए औपनिवेशिक द्वारा, मतलब आपस में लोग मोटिवेट हुए तब राष्ट्रवाद की शुरुआत होती है। उपनिवेश अगर उनको दबाव बहुत ज़्यादा दिया जाता है तो होता है, या साम्राज्यों का विखा-, बिखराव हो जाता है तो उसके बाद राष्ट्रवाद का निर्माण होता है। इस तरह से एंथनी स्मिथ ने भी यहाँ पर राष्ट्रवाद को डिफाइन किया है। एक बार दोस्तों आप बुक से इसको रफली स्टडी कर सकते हो, जिससे आपको ये पूरा चैप्टर क्लियर हो जाएगा। और वीडियो आई होप सो बहुत लंबी बनी होगी, अ, मुझे ऐसा लग रहा है, तो मैं कोशिश करूँगा कि वीडियो थोड़ा छोटा बनाऊँ आगे से, और आप वीडियो को लास्ट तक देखिएगा जिससे आपको चीज़ें समझ में आए। और अगर आपको वीडियो समझ में आ रही है, चीज़ें अच्छी लग रही हैं, आपको हेल्पफुल है वीडियो, तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए और अपने सभी दोस्तों तक ये वीडियो का लिंक पहुंचाइए। तो friends thank you so much for watching me, thank you so much for listening me, bye bye, take care, all the best.